हलो फ्रेंज आज मैं आपको एक ऐसे टोपिक के बारे में बताने वाला हूँ जिसके बारे में बहुत सारे स्टूडेंट्स और बहुत सारे स्टूडेंट्स के पेरिंस मुझसे सवाल करते हैं ये वीडियो में चाहता हूँ कि ज्यादा से ज्यादा students देखें, especially जो class 10th में हैं या class 10th pass करने वाले हैं, ये मैं इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि आज के social media वाले जमाने में सभी parents और सभी students का जो सबसे बड़ा problem है, वो है distractions, कि हमारा बच्चा पढ़ता तो बहुत है लेकिन ब and would help you bring out better results, तो याद रखिए सबसे पहला तरीका है जो कि है distraction को दूर भगाने का वो है अपने goals को हमेशा याद रखिए, कभी भी अपने goals को मत भूलिए, बिलकुल मत भूलिए, अगर आप एक class 10th के student हैं तो आपका goal होगा कि मैं board exams में अच्छा करू, अगर आप 11th या 12th क students हैं तो आपका intention होगा कि मैं अच्छे से अच्छे college में admission लो, अगर आप एक engineering college या medical college के student हैं तो आपका intention होगा कि मेरे PG के exams में मैं बहुत अच्छा करू, अपने degree में अच्छे से अच्छे marks लाओ, अगर आप एक post graduate student हैं तो आपका agenda होगा या goal होगा कि मेरी अच्छे से अ जब आपका मोबाइल बजे, जब आपके दोस्त आपको बुलाएं टाइम वेस्ट करने के लिए, जब कोई पिच्चर देखने का आपका मन करे या टीवी पर IPL आ रहा हो, जब काफी सारे बच्चों को मैंने देखा है, जो दस्वी तक तो बहुत अच्छा करते हैं, टास टेंट्स तक बहुत अच्छा परफॉर्म करते हैं, और अचाना कि 11th, 12th में आते ही होने कुछ हो जाता है, कभी-कभी आगे भी होता है, कि 11th, 12th तक तो बहुत अच्छा दराइव धिरे धिरे खतम होती जाती है, तो याद रखिए आप 10th तक इसलिए नहीं आए हैं, कि आपको सिर्फ 10th तक आना था, you never come this far because you wanted to come only this far you always wanted to go ahead, you always want to go beyond तो अपनी पुरानी महनत को याद करिये और अपने आपको याद दिलाइए कि मैं सिर्फ यहां तक आने के लिए नहीं बनाओ मैं सिर्फ दसवी अच्छे से करने के लिए नहीं बनाओ या मैं सिर्फ बारवी अच्छे से करने के लिए नहीं बनाओ मैं सिर्फ इंजिनिरिंग अच्छे से करने के लिए नहीं बनाओ अपने आपको अपनी पुरानी महनत जरूर याद दिलाइए और अपनी महनत की खुद रिस्पेक्ट कीजिए अगर आप अपने मेहनत की respect नहीं करेंगे तो कोई और आपकी मेहनत की respect कभी नहीं करेगा तीसरी चीज़ अगर अपनी मेहनत भी याद नहीं रहती है तो please अपने parents की sacrifice को याद कीजिए ठीक है? कुछ लोगों के parents के पास बिलकुल पैसा नहीं होता है वो इधर-उधर से किसी तरह manage करके अपने बच्चों को पढ़ाते है कुछ के parents ऐसे होते हैं जो दो-दो-तीन-तीन jobs करते हैं ताकि वो अपने बच्चों को अच्छी जगे पढ़ा पाएं कुछ माबब Hindi मीडियम से पास हुए रहते हैं और वो चाहते हैं कि उनका बच्चा कॉन्वेंट में पढ़े या इंग्लिश स्कूल में पढ़े तो प्लीज अपने parents के hard work और अपने parents के sacrifice को याद कीजिए ये तीन वो छोटे काम है जो आपको हमेशा अपने goal से और अपने distraction से भटकने नहीं देगा हमेशा अपने goals पर लगे रहे है अब चौथा point जो है इस वीडियो का वो मैं आपको एक छोटा सा framework देने वाला हूँ एक छोटा सा framework जिसके अंतरगत मैं ये decide करता हूँ कि जो मेरा काम है या जो मेरा distraction है वो मेरे लिए beneficial है कि नहीं है I'll give you an example जब भी आपके समने कोई distraction आए आप हमेशा सोचिए कि क्या ये चीज़ मेरी health मेरे wealth और मेरे education में कोई value add करती है I'll give you an example अगर आपके चार दोस्त हैं जो आपको बुला रहे हैं cigarette पीने के लिए क्या ये आपके health में add करती है तो उस group को avoid किजिए क्योंकि आपके health का नुकसान करता है ये पहले parameter कोई नुकसान पहुचाता है अगर आपके कुछ दोस्त हैं जो शराब पीते हैं और आपको शराब पीने के लिए encourage करते हैं या बुलाते हैं इनके साथ मज जाए ये distraction है ये आपकी health को खराब करते हैं ठीक है कई cases में health और wealth दोनों को खराब करते हैं क्योंकि कोई आपको free में तो फिलाएगा नहीं अगर कोई शराब पिलाएगा तो आपको भी पैसे भरने पड़ेगे ठीक है तो आपका health और आपका wealth दोनों का नुकसान हो रहा है अगर आप बहुत ज्यादा mobile या video game खेलते हैं तो हमेशा याद रखिए इससे आपके जीवन में कोई value addition नहीं होने वाला है बल्कि आपकी आँख हैं और खराब हो सकती हैं आप अपना बहुमूल ये time बरबाद कर सकते हैं जिसको आपको exam के preparation में लगाना चाहिए तो ऐसा मत कीजिए social media बहुत सारे जवान बच्चे बच्चियों को इस चीज की आदत लगी होती है instagram और facebook पे वो घंटों बरबाद कर देते हैं याद रखे कोई भी story बनाना कोई भी post करना कोई भी forward करना आपके health, wealth या education में कोई value add नहीं करेगा इसलिए जहां तक हो सके social media को avoid कीजिए अगर आप social media पे रहते हैं तो सिर्फ इसलिए रहे क्योंकि आप अपना awareness level बढ़ाना चाहते हैं बस अगर आपको ये पता चल रहा है कि दुनिया में क्या हो रहा है आपकी society में क्या हो रहा है आपके schools में क्या हो रहा है आपके अलग-अलग extracurricular activities में क्या हो रहा है आपके clubs में क्या हो रहा है इस प्रकर की अपनी awareness बढ़ाने के लिए अगर आप social media पे हैं तो तो ठीक है otherwise आप अपना बहुमूलिय टाइम वेस्ट कर रहे हैं do not do that बहुत सारे लोगों को 10, 11, 12 में आते ही प्यार हो जाता है याद रखिए ये एक single ऐसी चीज है जो आपके पूरे जीवन को बरबाद कर देती है ये आपकी health, आपका wealth, आपका education सब कुछ खराब कर देगा ये दुनिया का सबसे घटिया distraction है अगर सभी distractions को rate करने बोलें तो मेरे opinion में boyfriend और girlfriend number one distraction होता है और social media number two होता है cigarette, शराब, mobile या video game लोग थोड़े दिन में शायद छोड़ देंगे या शायद recover कर पाएंगे जब उनको अकल आएगी लेकिन ये जो दो है social media और girlfriend, boyfriend इसका नशा जो है लोगों के दिमाग से आसानी से या जल्दी से नहीं उतरता है तो please अपने आपको इन सभी चीजों से दूर रखें अब आते हैं कुछ अच्छी चीजों की तरफ ठीक है? जैसे अगर आपको कोई cricket या badminton खेलने के लिए बुलाता है इससे आपकी health improve होती है please यहाँ जरूर जाएए अब cricket या badminton खेलने जाने के लिए मैं यह नहीं कहा रहा हूँ आपका awareness को बढ़ाता है योगा कीजिए, meditation कीजिए, weightlifting कीजिए, marathon दोड़ी है यह सारे काम कीजिए यह सारे काम आपके health, आपकी wealth और आपके education इन तीनों areas में value add करती है please यह जो top A to E जो मैंने लिखे हैं इन चीजों से दूर रहे हैं और F से लेकर L तक जो मैंने लिखाया है इनको अपना ही है याद रखिए, distraction से दूर जाने का यह बहुत आसान तरीका है अपने आप से एक simple question पूछिए कि क्या यह जो मैं करने जा रहा हूँ इस से मेरे health, wealth और मेरे education में क्या कोई addition होगा यह जा रही एक जाए जाव अपने जाए जाए जा जाए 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 को अफो कहा है इस पूर। आपकिछ। आपकि एल्सक्तिशना यह झजाया है क्या है क्या है hard, keep practicing hard, cheers and God bless.